हेलो दोस्तों, तो आज हम जानने वाले हैं कि how you can auto generate blog content from Google Sheets using OpenAI and send on Outlook. यानी आपको क्या करना है कि आपको अपनी गूगल शीट पर बस किसी भी कंटेंट का टॉपिक डालना है, उस टॉपिक के हिसाब से, उस जॉनरा के हिसाब से जिस भी तरीके का आप कंटेंट बनाना चाहेंगे वो आपके openai में openai में क्रिएट हो जाएगा और फिर आप उसे जिन्हें भी भेजना चाहेंगे उनके outlook पर चला जाएगा। ये मेल हम भेजेंगे with the help of Gmail. इसके लिए हम google sheets को जोड़ेंगे पहले openai के साथ और फिर openai को जोड़ेंगे जीमेल के साथ एक ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर Pabbly Connect की मदद से। और बेस्ट पार्ट ये है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप भी बड़ी आसानी से ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपनी स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र पर टाइप करना है pabbly dot com slash connect और फिर प्रेस कर दीजिएगा इंटर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect का ये लैंडिंग पेज हमारे सामने आता है। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इसलिए मैं करूंगा साइन इन। अगर आपका अकाउंट नहीं हो तो आप कीजिएगा साइन अप फॉर फ्री। इसके बाद आपको कुछ फ्री टास्क मिलते हैं जिसकी मदद से आप ये ऑटोमेशन बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो जल्दी से कर लीजिए साइन अप फॉर फ्री। मैं करता हूँ साइन इन। अब इन पांच ऐप्स में से हमें जाना है Pabbly Connect पर, इसलिए क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पर। Pabbly Connect का डैशबोर्ड अब हमारे सामने आया है जिसमें हम जाएंगे क्रिएट वर्कफ्लो पर और अपने इस ऑटोमेशन को, अपने इस वर्कफ्लो को एक नाम देंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं आज हम जोड़ने वाले हैं google sheets को openai के साथ। तो मैं इसे नाम दे देता हूँ google sheets to OpenAI। आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम दे सकते हैं, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। उसके बाद क्लिक कीजिएगा क्रिएट पर। अब हमारे सामने Pabbly Connect की दो मोस्ट इंपॉर्टेंट विंडोज़ आती हैं। पहली है ट्रिगर, दूसरी है एक्शन। हमारा ये जो पूरा ऑटोमेशन है वो इन ट्रिगर और एक्शन पर ही बेस्ड होता है। बेसिकली हमें उन ऐप्स और फीचर्स को चूज़ करना है आज हम जिनका इस्तेमाल करने वाले हैं। ट्रिगर का मतलब होता है व्हेन दिस हैपेंस, यानी जब ऐसा हो, एंड एक्शन का मतलब होता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। कैसा होता है, कैसे करते हैं, चलिए करके ही देखते हैं। तो आज हम क्या चाहते हैं, आज हम ये चाहते हैं कि यार हम जब भी गूगल शीट पर कोई टाइटल डालें तो उस टाइटल के हिसाब से अपने आप हमारा कंटेंट जनरेट हो जाए और फिर वो outlook के द्वारा जिसे हम भेजना चाहें, outlook पर जिसे हम भेजना चाहें उन्हें चले जाएं। तो इन सब में पहली स्टेप क्या है? पहली स्टेप है कि गूगल शीट पे हमारा किसी टाइटल को डालना। तो इसलिए जो पहली एप्लीकेशन होगी वो होगी google sheets. बारी है ट्रिगर इवेंट की। तो ट्रिगर इवेंट होता है वो इवेंट जिसके बाद हमारा ये ट्रिगर, हमारा ये ऑटोमेशन काम करने लगे। तो अभी हमारा ट्रिगर इवेंट है न्यू और updated spreadsheet row. It means कि गूगल शीट में जब भी हम कोई न्यू रो ऐड करें या किसी रो को अपडेट करें तो हमारा ये ट्रिगर, हमारा ये ऑटोमेशन काम करने लगे। पर ये काम कब करेगा? ये काम जब करेगा जब हम गूगल शीट को इंटीग्रेट करेंगे Pabbly Connect के साथ। और इन्हें जोड़ने के लिए हमें मिलती है एक यूआरएल जिसे हम कहते हैं वेबहुक यूआरएल। तो इसको कर लेंगे कॉपी और इसको लेकर चलेंगे हम अपनी गूगल शीट पर।
तो ये मेरी गूगल शीट है जिसे मैंने नाम दे दिया है block list, blog list, okay. और इसमें मैंने एक टाइटल की हेडिंग भी दे दी है, आप भी इस तरीके की दे दीजिएगा। और हम क्या करेंगे कि इसके नीचे जो है ब्लॉग के टाइटल्स डालेंगे और फिर उन टाइटल्स पे हमारा कंटेंट क्रिएट होगा। पर ये डाला हुआ डेटा हमें यहाँ पर मिल जाए, है ना, यहाँ पर Pabbly Connect में मिल जाए, इसलिए हमें कुछ स्टेप्स करनी पड़ेंगी। तो चलिए वो करते हैं। जाएंगे एक्सटेंशन पर, जाएंगे एडॉन्स पर, जाएंगे गेट एडॉन्स पर। ऐसा करने के बाद गूगल वर्कस्पेस मार्केट प्लेस हमारे सामने आता है, जिसमें हम सर्च करेंगे Pabbly Connect वेबहुक्स। अगर आपके पास ये ऑलरेडी इंस्टॉल है तो आप ये स्टेप मिस कर सकते हैं, वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं। पर अगर नहीं है तो आप ये Pabbly Connect वेबहुक्स को इंस्टॉल कर लीजिएगा। देखिए निन्यानवे हज़ार छः सौ दो लोग इसे इंस्टॉल कर चुके हैं, बहुत लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसे आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, हार्डली दो मिनट लगेंगे। उसके बाद एक दो बार रिफ्रेश कीजिएगा, वापस से जाइएगा एक्सटेंशन पर और आप पाएंगे कि नीचे Pabbly Connect वेबहुक्स आ जाता है। अगर नहीं आया हो तो आप रिफ्रेश करेंगे तो आ जाएगा। उसके बाद जाइएगा इनिशियल सेटअप पर और जो हमने यूआरएल कॉपी की है उस वेबहुक यूआरएल को ये वेबहुक यूआरएल के सेक्शन में पेस्ट कर दीजिएगा। बारी है ट्रिगर कॉलम की, तो ट्रिगर कॉलम होता है लास्ट भरा हुआ कॉलम। तो अभी मेरा लास्ट जो भरा हुआ कॉलम है वो है ए। आपके केस में एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है, जो भी आपका कॉलम हो उसे यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा। क्लिक कीजिएगा सबमिट पर, वापस से जाइएगा एक्सटेंशंस पर, फिर जाइएगा Pabbly Connect वेबहुक्स पर और क्लिक कीजिएगा सेंड ऑन इवेंट पर। ऐसा करने के बाद आप पाएंगे कि देखिए यहाँ पर एक राइट का मार्क आ जाता है, ओके। इससे क्या होगा कि हमारा ये जो डेटा आप डालोगे वो अपने आप Pabbly Connect पर जाएगा। कैसे जाएगा चलिए मैं बताता हूँ। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने अपने ब्लॉग का टाइटल डाला how to ride a motorcycle, click किया एंटर, है ना। तो अब चलते हैं Pabbly Connect पर। तो देखिए यहाँ पर ये डेटा अपने आप आ गया। क्या आया title, how to ride a motorcycle. Spreadsheet का नेम क्या है, ब्लॉग लिस्ट, क्योंकि मैंने यही नेम डाला था और यही ब्लॉग लिस्ट मैंने डाली थी। तो मैंने ये how to ride a motorcycle किया है। पर आप जिस भी तरीके का ब्लॉग या कंटेंट क्रिएट करना चाहते हैं आप उस तरीके का टाइटल दे दीजिएगा अपने हिसाब से, राइट। तो देखिए अब ये यहाँ पर आ गया, यानी हमारी पहली स्टेप तो सक्सेसफुल हो गई। अब दूसरी स्टेप क्या है कि इस टाइटल पर हम openai की मदद से ब्लॉग क्रिएट करें। तो जो एप्लीकेशन हम चूज़ करेंगे वो होगी openai। तो openai को यहाँ से चूज़ कर लेते हैं। बारी है एक्शन इवेंट की, तो हम कंटेंट को जनरेट करना चाहते हैं तो मैं चूज़ कर लेता हूँ जनरेट कंटेंट को और क्लिक कर देता हूँ कनेक्ट पर, जाऊँगा ऐड न्यू कनेक्शन पर। तो इसे कनेक्ट करने के लिए देखिए यहाँ पर लिखा है कि हमें टोकन डालना है और यहाँ पर लिखा है OpenAI uses API keys for authentication, kindly visit open A I A P I key page to get the A P I key. तो यानी हमें ये जो ब्लू हेडिंग है इस पर क्लिक करके हम वहाँ पर पहुँच जाएंगे। पर इसके पहले मैं आपको बता दूं मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर लिया है तो मैं डायरेक्ट पहुंच जाऊंगा। इसलिए आप भी अगर आपने नहीं किया है तो पहले लॉगिन कर लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। तो देखिए हम ये ए पी आई की इसके ऑप्शन में आ गए हैं। ये हमारी यहाँ पर की एक जनरेट है। अगर नहीं हो आपकी तो आप ये क्रिएट न्यू सीक्रेट की पर बड़ी आसानी से क्लिक करके अपनी एक सीक्रेट की जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद उसे कॉपी कर लीजिएगा और यहाँ पर Pabbly Connect में आकर पेस्ट कर दीजिएगा। क्लिक कीजिएगा सेव पर।
ऐसा करने से openai सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाता है। अब मैं जो openai है वो थोड़ा आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो इसके लिए हम जाएंगे प्लेग्राउंड पर। तो ये प्लेग्राउंड पे ही हम पूरा सब चीज़ करते हैं। तो देखिए अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, कोई भी प्रॉम्प्ट देना है, यानी कोई भी लाइन देनी है और उस हिसाब का कंटेंट अपने आप क्रिएट हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखता हूँ write a tagline for school, okay, और क्लिक करता हूँ सबमिट पर, तो आप पाएंगे कि यहाँ पर अपने आप एक टैगलाइन आ जाती है, the best place to get an education, क्योंकि मैंने यही कमांड दी थी, यही मेरा प्रॉम्प्ट था। तो मेरे प्रॉम्प्ट के हिसाब से यहाँ पर चीज़ आ जाती है। और ज़रूरी नहीं है ये टैगलाइन ही हो, कुछ भी किसी भी प्रकार का कंटेंट हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिख दूँ write a short story on school, या चलो स्कूल के अलावा मैं स्कूल को भी चेंज कर देता हूँ कॉलेज, ओके, और क्लिक करता हूँ सबमिट पर। तो देखिए आप पाएंगे कि यहाँ पर अपने आप एक शॉर्ट स्टोरी क्रिएट हो जाती है। The day finally arrived, it was the day of my college education, है ना। तो देखिए ये अपने आप एक शॉर्ट स्टोरी जो है क्रिएट हो गई है, क्योंकि मैंने यहाँ पर क्या प्रॉम्प्ट दिया, मैंने प्रॉम्प्ट दिया कि शॉर्ट स्टोरी बनाओ कॉलेज पर, राइट। तो इस तरीके से ये जो हमारा openai का प्लेग्राउंड है ये काम करता है। यहाँ पर मुझे प्रॉम्प्ट देना है, यहाँ पर मुझे लिखना है, उसके हिसाब से यहाँ पर कंटेंट क्रिएट हो जाएगा। अमेजिंग, राइट। अब इसमें कुछ सेटिंग्स हैं जो हम कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। जैसे इसमें अलग-अलग मॉडल्स हैं। अ, देखिए ये टेक्स्ट दा विंची 2 है, ये जो है इसके लिए लिखा है कि it is the most capable model in GPT series, right. ऐसे ही दूसरा, अ, जो है मॉडल वो है टेक्स्ट क्यूरी, इसके बारे में लिखा है very capable but faster and lower cost than text da Vinci, यानी इससे थोड़ा लोअर है। फिर ये मॉडल है, ये मॉडल है, तो ये 3 4 5 मॉडल हैं। जो भी मॉडल आप यूज़ करना चाहते हैं उसे चूज़ कर सकते हैं। मैं इसी को चूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसके लिए लिखा है कैपेबल मॉडल है, मोस्ट कैपेबल, राइट। तो आप अपने हिसाब से मॉडल चूज़ कर सकते हैं। फिर है टेम्परेचर। तो देखिए टेम्परेचर जो है वो ये जो हमारा कंटेंट क्रिएट होगा उसकी रैंडमनेस को डिसाइड करता है। जैसे देखिए इंस्ट्रक्शन में लिखा है as the temperature approaches zero the model will become deterministic and repetitive. तो अगर मैं इस टेम्परेचर को ज़ीरो कर देता हूँ तो फिर वो लगभग, अ, सेम तरीके के टॉपिक पर सेम ही कंटेंट बनाएगा, राइट। पर अगर इसकी मैं रैंडमनेस बढ़ा देता हूँ तो फिर वो अलग-अलग प्रकार के कंटेंट बनाएगा, है ना। पर कई बार क्या होता है ज़्यादा रैंडमनेस में थोड़ी दिक्कत भी हो सकती है कि बहुत ज़्यादा अलग ना बना दे, तो इसलिए हम इसको थोड़ा मीडियम रख लेते हैं और मैं इसे 0.7 रख लेता हूँ। आप अपने हिसाब से ट्रायल एंड टेस्ट करके अपने हिसाब से रख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर आ जाती है लेंथ। तो देखिए यहाँ से हम लेंथ डिसाइड कर सकते हैं कि हमारे ये कितने वर्ड्स का हो, है ना। तो फ़िलहाल मैं जो लेंथ है वो नाइन हंड्रेड थाउजेंड कर लेता हूँ, ठीक है। वन थाउजेंड एटीन मैंने कर ली, आप अपने हिसाब से लेंथ कर सकते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पर कंटेंट क्रिएट होगा। फिर बारी है स्टॉप सीक्वेंसेस की। तो देखिए लिखा है up to four sequences where the API will stop generating further tokens, यानी हमारा जो स्टॉप सीक्वेंस होगा वो चार कैरेक्टर्स का हो सकता है और जब भी हम उसे लगाएंगे तो उसके बाद जो एपीआई है वो फर्दर टोकन जनरेट नहीं होगा। चलिए मैं करके ही बताता हूँ। तो मान लीजिए हम ये कोई भी चार कैरेक्टर्स का टोकन स्टॉप सीक्वेंस कर लेते हैं। तो ये मैंने कर लिया स्टॉप सीक्वेंस, क्लिक कर दिया ऐड पर, तो ये स्टॉप सीक्वेंस ऐड हो गया, है ना। और अब फिर और बाकी भी हैं, इसका हम अभी यूज़ करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कैसे यूज़ करना है। बाकी देखिए टॉप पी है तो इसका इंस्ट्रक्शन लिखा है, फ्रीक्वेंसी पेनाल्टी, पेनाल्टी, ये बाकी सारी चीज़ों के इंस्ट्रक्शंस पढ़ के आप समझ सकते हैं और अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, इसमें कोई इतना वो नहीं है, ठीक है। स्टॉप सीक्वेंस का देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और जब भी अब मैं कोई कमांड देता हूँ, कोई प्रॉम्प्ट देता हूँ, जैसे अब मान लीजिए मैं प्रॉम्प्ट देता हूँ write a blog on social media, अब उसके बाद मुझे अपना ये स्टॉप सीक्वेंस जो है वो लिखना है, तो मैं ये लिख देता हूँ और क्लिक कर देता हूँ सबमिट पर। तो देखिए इसके बाद ये जो मेरा ब्लॉग है वो ब्लॉग आ जाता है। अब देखिए मैं आपको Pabbly Connect में चल के बताता हूँ कि हम कैसे इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। तो मैं ये आ गया Pabbly Connect पर। देखिए वहाँ पर जितने मॉडल्स थे, राइट, यहाँ पर हमने वहाँ पर चूज़ किया था टेक्स्ट दा विंची, तो यहाँ पर हम इसी को चूज़ कर लेते हैं, या बाकी आप मॉडल को अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। बारी है प्रॉम्प्ट की, तो प्रॉम्प्ट हम क्या देना चाहते हैं, हम क्रिएट कराना चाहते हैं ब्लॉग, तो हम लिखेंगे राइट आ ब्लॉग ऑन और फिर हमारा जो टॉपिक है वो हमें लिखना है। तो देखिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारा ये जो टॉपिक है वो यहाँ पर आ गया है, जैसे कि how to ride a motorcycle, है ना। तो इस how to ride a motorcycle को मैं यहाँ से चूज़ कर लूँगा। ये जो अभी हमने चूज़ किया है, ऊपर हमें जो रिस्पॉन्स मिला था वही नीचे आ रहा था, उसमें से इसे कहा जाता है मैपिंग। ऐसा हम करते हैं वेरिएबल के केस में। वेरिएबल यानी वो चीज़ बार बार बदलेगी। जैसे फॉर एग्जाम्पल जो मेरा ब्लॉग है, अभी ये वाला ब्लॉग है, इसके बाद तो कोई दूसरा टाइटल होगा, उसके बाद दूसरा टाइटल होगा, राइट। तो वो बदला हुआ डेटा भी मेरे Pabbly Connect पर आ जाए और आगे चला जाए, इसलिए हम ये मैपिंग करते हैं। तो आप भी इसी तरीके की मैपिंग कीजिएगा। तो मैंने लिख दिया write a blog on how to ride a motorcycle. Maximum tokens यानी जो हमारा ब्लॉग है उसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए वो इससे डिसाइड होता है। तो मैं इसे कर लेता हूँ टू थाउजेंड, आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा, है ना। सैम्पलिंग टाइप, तो हमने इसकी बात की थी अभी टेम्परेचर सैम्पलिंग की, तो इसकी वैल्यू मैं जो है मीडियम वैल्यू रखना चाहता हूँ, तो मैं इसे पॉइंट सेवन कर देता हूँ, आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। प्रेजेंस पेनाल्टी, फ्रीक्वेंसी पेनाल्टी मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, बट अगर आप कर रहे हैं तो कर सकते हैं। स्टॉप सीक्वेंस, स्टॉप सीक्वेंस हमने यूज़ किया था, मैंने आपको बताया भी है, तो स्टॉप सीक्वेंस हम कर लेते हैं। क्लिक कर देते हैं save and send test request पर।
तो ऐसा करने के बाद आप पाएंगे कि हमने जो टॉपिक डाला था उस टॉपिक पर अपने आप एक ब्लॉग क्रिएट हो गया होगा। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए रिस्पॉन्स आ चुका है, यहाँ पर हमारा ब्लॉग भी आ चुका है। देखिए, there is something about motorcycles that just scream adventure, maybe it's wind in your hair और open road ahead of you. तो ये जो भी है ये पूरा ब्लॉग हमारा आ चुका है, राइट। इट मीन्स कि हमारी अब दो स्टेप सक्सेसफुल हो गई। तो यार अब, अ, हमने टाइटल के हिसाब से ब्लॉग क्रिएट कर दिया। अब ये ब्लॉग हमें outlook पर शेयर करना है, पर इस कंटेंट को हम अब डायरेक्टली तो ऐसे मेल पे भेजेंगे नहीं, है ना, क्योंकि वो एक सही नहीं रहेगा, सूटेबल नहीं रहेगा। हम चाहते हैं कि इसको हम अच्छे से अपने गूगल डॉक्यूमेंट बना लेते हैं, उस गूगल डॉक्यूमेंट में ऐड कर देंगे, तो वो फिर जब हम शेयर करेंगे तो it would look professional as well, right. तो इसलिए अब हम क्लिक करेंगे प्लस साइन पर और ये जो हमारा कंटेंट मिला है हमें, इसे हम अपने गूगल डॉक के एक डॉक्यूमेंट में ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले क्या होगा, ऐड करने से पहले हमें एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करना होगा। तो हम यहाँ से चूज़ करेंगे गूगल डॉक्स को और एक डॉक्यूमेंट बनाएंगे। एक्शन इवेंट रहेगा create a blank document, click करेंगे कनेक्ट पर, जाएंगे ऐड न्यू कनेक्शन पर, कनेक्ट विद गूगल डॉक्स। जिस भी अकाउंट पे आप डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं उसे चूज़ कर लीजिएगा। ओके, कंटिन्यू कर दीजिएगा। ओके, अब डॉक्यूमेंट का नेम, डॉक्यूमेंट का ना, नाम क्या देना चाहते हैं, तो डॉक्यूमेंट का नेम जो है मैं अपने टाइटल का नाम ही दे देता हूँ, how to ride a motorcycle blog. आप अपने हिसाब से दे दीजिएगा। क्लिक कीजिएगा save and send test request पर, तो आप पाएंगे कि हमारा एक जो डॉक्यूमेंट है वो बन गया होगा। तो मैं अपने गूगल डॉक्स में आपको दिखा देता हूँ। ये मेरा गूगल डॉक्स है, इसे मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए यहाँ पर आ गया how to ride a motorcycle blog, right, यानी ये काम कर गया। पर ये जो है अभी ब्लैंक आया होगा। जैसे मैं अगर इसे खोलूँ तो ये अभी ब्लैंक है, इसके अंदर कोई डेटा ऐड नहीं हुआ है, पर हमें तो डेटा ऐड करना है। तो डेटा को ऐड करने के लिए एक और स्टेप करेंगे, प्लस साइन दबाएंगे, वापस से गूगल डॉक्स को चूज़ करेंगे और इसका मतलब है आगे आने वाले जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे उनमें भी ऐसा ही होगा। ओके, बस ये हमें एक बार करना है। अब करेंगे append a paragraph document, click करेंगे कनेक्ट पर। एक बार कनेक्शन कर चुके हैं तो वापस करने की ज़रूरत नहीं है। क्लिक करेंगे सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पर। डॉक्यूमेंट जो है उसकी आईडी को हमें मैप करना है यहाँ पर, तो इसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, एंड में जाएंगे तो हमें डॉक्यूमेंट आईडी मिल जाती है। डॉक्यूमेंट आईडी को सबसे नीचे आकर यहाँ से मैप कर लेंगे जैसे पहले किया था। बारी है इंसर्टेड टेक्स्ट की, तो टेक्स्ट क्या डालना चाहते हैं, जो कंटेंट हमें मिला है तो इसको डाल देंगे। क्लिक करेंगे save and send test request पर। तो ऐसा करने के बाद आप पाओगे कि जो ब्लैंक डॉक्यूमेंट था वो ब्लैंक नहीं है। मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये हमारा जो ब्लॉग है वो इसमें आ गया है, how to ride a motorcycle blog इसकी हेडिंग है, और ये जो हमारा पूरा ब्लॉग है जितने भी हमने अमाउंट ऑफ लेंथ हमने चूज़ की थी उस हिसाब से ये ब्लॉग आ गया है। ओके, बट अच्छा हमें ये दूसरों के साथ शेयर करना है, पर इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक ताला बना हुआ है, क्योंकि यहाँ लिखा है प्राइवेट टू ओनली मी, यानी इसे बस मैं ही देख सकता हूँ, बाकी लोग नहीं देख सकते। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसे एक परमिशन देगी, देनी पड़ेगी, और वो परमिशन हम देंगे with the help of Google Drive. तो गूगल ड्राइव पे क्लिक करेंगे, एक्शन इवेंट होगा share a file with anyone, ताकि उसे कोई भी देख सके। क्लिक करेंगे कनेक्ट पर, जाएंगे ऐड न्यू कनेक्शन पर। जिस अकाउंट का गूगल डॉक्स चूज़ किया था उसी अकाउंट को चूज़ कर लेता हूँ, या जिस भी अकाउंट के आप गूगल ड्राइव यूज़ कर रहे हैं उसे चूज़ कर लीजिएगा जहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट सेव हो रहे हैं। ओके, फाइल आईडी, तो फाइल आईडी के लिए मैप करेंगे। मैपिंग हम इसलिए कर रहे हैं ताकि ये डॉक्यूमेंट नहीं, आगे आने वाले सभी डॉक्यूमेंट में ये प्रोसेस अपने आप हो। अगर आप चूज़ करेंगे तो बस इसी डॉक्यूमेंट में होगा, बाकियों में नहीं होगा, है ना। तो इसलिए हमेशा याद रखिएगा यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से मैपिंग ही करनी है। तो मैपिंग करेंगे और वो कैसे होगा हर डॉक्यूमेंट में मैं आपको एंड में दिखाऊंगा, वो होगा, राइट। फाइल आईडी को मैप कर लिया, क्लिक किया save and send test request पर। तो देखिए अब यहाँ पर आ गया एनीवन विद द लिंक। मैं आपको चल के भी दिखाता हूँ। ये मेरा ब्लॉग था और देखिए यहाँ पर आ रहा था प्राइवेट टू ओनली मी, अब क्या आ रहा है anyone with the link. It means कि अब इसे जिसके पास भी लिंक है वो इस डॉक्यूमेंट को देख सकता है, उसे पढ़ सकता है। पर अब अगली स्टेप क्या है? अगली स्टेप है कि यार हम इसको ना outlook पे कई सारे लोगों को भेजना चाहते हैं, एक, एक इंसान को नहीं, दो को नहीं, मतलब कई सारे लोगों को भेजना चाहते हैं। तो उसके लिए मैंने क्या किया है कि मैंने एक अपनी outlook मेल लिस्ट बना ली है। तो देखिए outlook मेल लिस्ट है जिसमें जिसको मैं भेजना चाहता हूँ उसका नेम है, उसका ईमेल है। मैंने दो ही रखे हैं क्योंकि मैं आपको बस सिखाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ। आप चाहें तो जितने भी होंगे उतने में आपका काम हो जाएगा, है ना। दस, बारह, बीस, पचास, सौ, जितने भी लोग होंगे उतने में काम हो जाएगा। तो मान लीजिए इस तरीके की एक मेल लिस्ट है जो आप भी बना लीजिएगा, जिसमें नेम और ईमेल को ऐड कर दीजिएगा। ओके, अब ये जो मेल लिस्ट है इसका डेटा हमें चाहिए, जब भी तो हम उन लोगों को भेज पाएंगे। तो इसके लिए हमें यहाँ से वापस चूज़ करना पड़ेगा google sheets को, क्योंकि ये जो हमने लिस्ट बनाई है वो google sheets में बनाई है। तो गूगल शीट को मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ। एक्शन इवेंट रहेगा गेट रोज़, क्योंकि मैं रोज़ का डेटा लेना चाहता हूँ। क्लिक करूँगा कनेक्ट पर। एक बार हम गूगल शीट को कर चुके हैं तो वापस करने की ज़रूरत नहीं है, सेव कर लेंगे। अब देखो, अब यहाँ पर जितनी भी स्प्रेडशीट है वो यहाँ पर आ रही हैं। मेरी स्प्रेडशीट का नाम मैंने क्या रखा है, outlook मेल लिस्ट। तो मैं यहाँ से जो outlook मेल लिस्ट है उसको यहाँ से चूज़ कर लूँगा। तो यहाँ पर टाइप करूँगा outlook मेल लिस्ट, तो outlook मेल लिस्ट आ जाती है। शीट जो है इसमें मेरी एक ही है, तो शीट वन ही रहेगी। अगर एक से ज़्यादा होगी तो वो आप चूज़ कर सकते हैं। अच्छा, बारी है रेंज की। इट मीन्स कि जो यार आप, हम क्या कर रहे हैं, हम इस outlook मेल लिस्ट से डेटा फैच कर रहे हैं, डेटा को लेके आ रहे हैं। ओके, तो हमें अब एक डेटा की रेंज डालनी है कि जो डेटा है हमारा वो कहाँ से लेके कहाँ तक है, है ना, number of rows in terms of number of columns. तो मेरा ये डेटा कहाँ से है, देखिए पहले रो की बात करते हैं फिर कॉलम की बात करते हैं। तो ये मेरा ए टू, ये मेरा जो सेल है वो है ए टू, है ना। तो मेरा डेटा जो है ए टू से है, तो मैं लिख देता हूँ ए टू, फिर लगाता हूँ एक कॉलन, ओके, और फिर वापस से जाता हूँ शीट पर, है ना। तो देखिए ये ए टू से स्टार्ट है और फिर ये बी तक चलेगा, है ना, बी में है, बट बी में ये अभी कितना भी हो सकता है, हमें पता नहीं है कि कितना होगा। तो एक काम करते हैं कि हम बी कर देते हैं। अगर आप चाहें तो स्पेसिफिक भी लिख सकते हैं, बट आप चाहें तो ओनली बी भी लिख सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि वो जितना बी में रहेगा, जितना भरा हुआ डेटा रहेगा उतना वो ये ले लेगा। या आपका अगर ये सी तक हो, डी तक हो, तो आप ये चूज़ कर लीजिएगा। बेसिकली पहली कॉलम पहली रो और दूस लास्ट कॉलम लास्ट रो, है ना। तो वो आपको करना है।
तो हमने लास्ट कॉलम तो लिख दिया बी था क्योंकि, पर हमारा जो रो है वो कितना भी हो सकता था, तो अभी मैंने नहीं भी लिखेंगे तो अब चलेगा। फिर क्लिक करेंगे save and send test request पर, तो आप पाएंगे इतने कॉलम और इतने रोज़ का जो डेटा है वो हमें यहाँ पे मिल जाता है। देखिए अलग-अलग तरीके से मिल रहा है, ये आ गया, ये आ गया, ये दो ही डेटा थे, ये दो ही ईमेल थे, पर हमें ये इस तरीके से नहीं चाहिए, हमें चाहिए एरे फॉर्मेट में। क्यों चाहिए वो मैं बताऊंगा। अभी क्लिक कीजिए save and send test request पर, सिंपल रिस्पॉन्स को यहाँ से हटा दीजिएगा। तो देखिए आप पाएंगे कि ये जो डेटा है हमारा, ये हमारा एरे फॉर्मेट में आ गया है, यानी लगातार आ गया है। ओके, ऐसा हमने इसलिए लिया है क्योंकि हम ये जो सारे मेल हैं इनको एक साथ भेजना चाहते हैं। ओके, हम चाहते हैं कि जब भी हम कोई नया ब्लॉग लिखें या नया ब्लॉग जनरेट करें तो वो ब्लॉग इनको एक साथ जाए। ओके, तो एक साथ करने के लिए हमें ऐसा करना पड़ता है और फिर हमें जो एक स्टेप यूज़ करनी पड़ती है वो होती है इटरेटर। इटरेटर हम क्यों यूज़ कर रहे हैं मैं आपको बताऊंगा, पहले आप यूज़ कर लीजिए। तो इटरेटर को हमने यूज़ किया और क्लिक किया save and send test request पर। तो अब देखिए हमने क्यों किया, यहाँ पर ऊपर जो मेरा डेटा था वो ये जो था एरे फॉर्मेट में था। देखिए लगातार आ रहा है, नेम आ रहा है, ईमेल आ रहा है, नेम आ रहा है, ईमेल आ रहा है, एक साथ आ रहा है। पर यहाँ पर जो नेम और ईमेल है वो अलग आ गया, नेम अलग आया, ईमेल अलग आया। अच्छा, पर ऐसा हमने क्यों किया, इटरेटर का हमने क्यों यूज़ किया? क्योंकि देखिए इटरेटर का ये काम है कि वो ये जो डेटा है, है ना, पहले तो वो जो हमारा एरे फॉर्मेट था उसको उसने न्यूमरस वैल्यू अलग-अलग वैल्यूज़ में कन्वर्ट कर दिया। अब उससे भी ज़्यादा खास कि वो उन्हें एक एक करके प्रोसेस करेगा, यानी जब भी, अ, जो मैं ब्लॉग लिखूंगा तो वो पहले इस नंबर को जाएगी, फिर इसको जाएगी, फिर उसके बाद कोई होगा तो उसको भी जाएगा, फिर इसको भी जाएगा, तो सारे मेल्स को, अ, मतलब सारे ईमेल आईडी पर अलग-अलग डेटा जाएगा, है ना। तो ये जो है वो इटरेटर की हेल्प से करना पॉसिबल था, इसलिए हमने इटरेटर को यूज़ किया। तो आप भी इसी तरीके से इटरेटर को यूज़ कीजिएगा। अब हम क्या चाहते हैं, फाइनली अब हमारे पास सारी चीज़ें आ गई हैं, हम उन्हें मेल भेजना चाहते हैं। कहाँ पर भेजना चाहते हैं? Outlook पर भेजना चाहते हैं, पर हम भेजेंगे with the help of Gmail. तो हम जीमेल को यहाँ से चूज़ कर लेते हैं। आप चाहें तो outlook की मदद से भी भेज सकते हैं, ऑफिस 365 को चूज़ करके। मैं जीमेल की तरफ से भेज रहा हूँ। एक्शन इवेंट होगा सेंड ईमेल, क्योंकि मैं मेल भेजना चाहता हूँ। जिस भी अकाउंट से मेल भेजना चाहता हूँ उसको कनेक्ट कर लूँगा, उसे यहाँ से चूज़ कर लूँगा। क्लिक करूँगा नेक्स्ट पर, कंटिन्यू, इस अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर लूँगा, सेव कर लूँगा। अब बारी है रेसिपिएंट की ईमेल एड्रेस की। तो रेसिपिएंट की ईमेल एड्रेस को हम मैप कर लेंगे, हमें लास्ट स्टेप में मिला था तो उसे हमने मैप कर लिया। सी सी बी सी सी अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। सेंडर नेम, तो जो भी आप कंपनी का नाम है वो लिख सकते हैं। तो मैं अपनी कंपनी का नाम लिख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से लिख लीजिएगा। ईमेल सब्जेक्ट, ओके, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ऐसा कुछ करने वाला हूँ कि मैं हर हफ्ते इन्हें एक ब्लॉग भेजना चाहता हूँ। मान लीजिए मेरे सब्सक्राइबर हैं, तो मैं लिख रहा हूँ योर, जो सब्जेक्ट है वो लिख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से लिख दीजिएगा ईमेल का subject your weekly blog, right, आप अपने हिसाब से लिख लीजिएगा। बारी है ईमेल कंटेंट की, तो ईमेल कंटेंट हमारा क्या है, ईमेल कंटेंट है हमारा ब्लॉग। तो पहले कुछ कंटेंट लिखते हैं फिर ब्लॉग को अटैच कर देंगे। तो मैं लिख देता हूँ मान लीजिए हाय, और मेरे पास इनका नाम भी था तो मैं लिख देता हूँ हाय, ये सेवन स्टेप में नाम मिल जाता है, hi demo sending you your वीकली ब्लॉग, राइट। तो आप इस मैंने ये एक बेसिक सा ईमेल कंटेंट बॉडी तैयार कर ली है, आपको जो भी करना हो आप कर सकते हैं, ठीक है। बट एक खास चीज़ है कि जो आपको अटैचमेंट है उसमें हमें अपना ब्लॉग लगाना है। तो अटैचमेंट में हम जाएंगे ये गूगल ड्राइव में, यहाँ पे हमारा ब्लॉग क्रिएट हो गया है। मैं दिखाता हूँ आपको, पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो ये हमारी ब्लॉग की पीडीएफ आ गई है। तो पीडीएफ हम के फॉर्मेट में भेजना चाहते हैं इसलिए मैंने ये पीडीएफ चूज़ किया। क्लिक करूँगा save and send test request पर। अब अगर मेरा ये ऑटोमेशन सही बना होगा तो आप पाएंगे कि ये जो ईमेल है जो मैंने outlook का मेल डाला है उस पर पहुंच गया होगा। तो चलिए चलकर देखते हैं। तो ये मैंने outlook खोल लिया, देखिए आ चुका है। कम ऊपर मैंने डाला था पैबली, राइट, और ये देखिए यही डेटा था, hi demo sending you your weekly blog, और ये पीडीएफ के फॉर्मेट में आ गया क्योंकि मैंने पीडीएफ भेजी थी। और जब मैं इसे खोलता हूँ तो ये ब्लॉग आ गया है। It means कि मेरा ये जो ऑटोमेशन है वो सक्सेसफुली काम कर रहा है। पर क्या अब मेरा ये ऑटोमेशन रियल टाइम में काम करेगा? रियल टाइम में मतलब कि जब मैं वाकई किसी नए ब्लॉग को ऐड करूँगा तो इन, अ, जितने भी मेल्स हैं, अ, जितने भी ईमेल आईडी हैं उनको मेल जाएगा। तो चलिए करके देखते हैं। इस बार मैं दूसरे ब्लॉग का टाइटल डालता हूँ, how to drive a car. Okay, click कर देता हूँ इंटर पर। तो अब अगर मेरा ये सही काम कर रहा होगा तो ये दोनों मेल पर मुझे एक मेल आ गया होगा। तो पहले मैं इस मेल पर चेक करता हूँ, ओके, रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए आ गया है। इस बार आया है hi demo sending your weekly blog same. और अगर पर अगर मैं इस बार पीडीएफ खोलता हूँ तो ये जो पीडीएफ है, जो ब्लॉग है वो आया है how to drive a car पर, है ना। Assuming you you would like to blog title how to drive a car, most people think that driving is simply getting in the car, और ये सब पूरा जो ब्लॉग है वो क्रिएट हो गया है। It means कि मेरा ये जो ऑटोमेशन है वो सही से काम कर रहा है। एक बार मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूँ हमने क्या किया। सबसे पहले हमने गूगल शीट को इंटीग्रेट किया openai के साथ, फिर हमने गूगल डॉक्स का इस्तेमाल किया जिस पर हमने उस कंटेंट को लगाया, फिर हमने गूगल ड्राइव की हेल्प से परमिशन दी कि कोई भी देख सके, फिर हमने अपने मेल लिस्ट से डेटा लाया और जितने भी मेल थे, जितनी भी ईमेल आईडी थी उनको जीमेल की मदद से भेज दिया, और जितनी भी मेल आईडी उनको कैसे भेज सकते हैं हम with the help of iterator. तो ये सब चीज़ें हमने की। अब अगर आप भी इसी ऑटोमेशन को यूज़ करना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं अपने यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इसे बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, कई बार हमारे क्लाइंट्स का डाउट होता है कि क्या ये ऑटोमेशन हमें बार-बार बनाना पड़ेगा, हर एंट्री के बाद बनाना पड़ेगा। तो नहीं मेरे दोस्त, ये ऑटोमेशन आपको बस एक बार बनाना है। इसके बाद क्या होगा कि जब भी आप इस, अ, अपनी गूगल शीट पर कोई भी नया ब्लॉग का टाइटल ऐड करेंगे, ओके, तो इन सब लोगों को अपने आप मेल उनके outlook पर चला जाएगा। हाँ तो दोस्तों, बस ये एप्लीकेशंस ही नहीं बल्कि ऐसी कई सारी एप्लीकेशंस हैं जिनको आप आपस में जोड़ सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। अब अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर लिख सकते हैं हमें forum dot Pabbly dot com पर।
इसके अलावा अगर आप हमारी वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं तो इस लिंक पर विजिट कर सकते हैं। और अगर आप ऑटोमेशन में क्या-क्या अपडेट्स आ रहे हैं, किस-किस तरीके के ऑटोमेशन से आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, अपने बिजनेस की प्रोसेसेस को आसान बना सकते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो हमारे इस फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आई होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और अगर लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और कलीग्स के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.